आप लोग जानते हैं कि आजकल की जितनी भी नई बाइक्स आ रही हैं, इन सब में जो है Kick system ज़्यादातर में से हटाया जा रहा है। तो बहुत से लोगों की डिमांड रहती है कि Kick system इसमें होना चाहिए, क्योंकि जो बी एस सिक्स गाड़ियाँ हैं इनमें क्या हो रहा है कि बैटरी पे डिपेंडेंसी बहुत है, तो ऐसे में Kick system जो है वो देना चाहिए कंपनी को। तो गाइज़ बेसिकली दो तरीके के Kick system आते हैं। एक सिस्टम होता है जिसमें आपकी बाइक जो है वो न्यूट्रल पे ही स्टार्ट होती है, मतलब हर बार आपको न्यूट्रल करना पड़ेगा और उस पर स्टार्ट होगी। और दूसरा जो Kick system होता है उसमें क्या होता है, गाड़ी किसी भी गियर में स्टार्ट हो जाती है। तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि ये जो नॉर्मल Kick system होता है इसका क्या डिसएडवांटेज होते हैं, मैं आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा। अब जैसे देखिए, ये है Pulsar 135 की क्लच बास्केट। इसमें देखिए यहाँ पे ये गियर लगा हुआ है और इसका ये जो एक्सेल है, देखा ना, ये बिल्कुल सिंपल है। जबकि जो मैंने आपको दूसरा वाला जो गियर सिस्टम, वो सॉरी Kick system जो मैंने आपको बताया, उसमें क्या होता है, यहाँ पे एक छोटा सा गियर लगा होता है। इस जगह पे कभी भी आप नोटिस करना, यहाँ पे एक गियर सिस्टम लगा होता है, ठीक है। अब मैं आपको गाड़ी की तरफ लेके चलता हूँ, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। सो गाइज मैं इंजन के पास आ गया और आप देख सकते हैं ये है Pulsar 135 का Kick system. इसमें आप देख सकते हैं कि किक स्प्रिंग जो है वो अंदर की तरफ लगी हुई होती है, तो अगर बाई चांस ये किक स्प्रिंग टूट जाती तो आपको कंप्लीट इंजन खोलना पड़ेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे ये छोटी स्प्रिंग है, इसके पीछे ये जो चीज़ आप देख रहे हो, ये चीज़, इसको बोलते हैं रैचेट, ठीक है। इसका काम क्या होता है कि जब आप किक स्टार्ट करते हो तो ये इस तरीके से आगे बढ़ जाती है और आगे बढ़ के ये जो पीछे का गियर दिख रहा है आपको, इससे कनेक्ट हो जाती है, जिससे आप किक लगा पाते हो और इंजन स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जैसे ही आप किक को रिलीज़ करते हो तो ये जो रैचेट है ये पीछे की तरफ चली जाती है और ये जो गियर है पीछे ये बिल्कुल फ्री चलने लगता है, ठीक है। अब जरा एक चीज़ देखिएगा, ये जो पीछे वाला गियर है ये एक दूसरे गियर से कनेक्ट है, देख पा रहे हैं? ये चीज़ आप देखिए, इस चीज़ को मैं फोकस करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये गियर से कनेक्ट है। ये जो गियर है ये आउटपुट शाफ्ट का गियर है, पहला फर्स्ट गियर है आउटपुट शाफ्ट का। अब ये आउटपुट शाफ्ट क्या है, तो देखिए ये जो आपको शाफ्ट दिख रही है जिसपे क्लच अटैच होता है, इसको कहते हैं इनपुट शाफ्ट। और जो चेन स्प्रॉकेट जिस शाफ्ट पे लगी होती है उसको कहते हैं आउटपुट शाफ्ट। तो गाइज इसमें ये जो Kick shaft का गियर है ये आउटपुट शाफ्ट के पहले गियर से कनेक्ट है और ये जो आउटपुट शाफ्ट का पहला गियर है वो इनपुट शाफ्ट के फर्स्ट गियर से कनेक्ट है। आपको पता ही होगा कि जो Bajaj की बाइक्स होती हैं उसमें क्या होता है, जो इनपुट शाफ्ट पे फर्स्ट गियर होता है वो स्टेशनरी होता है, मतलब पहले से ही इनपुट शाफ्ट के ऊपर वो फिक्स होके आता है। तो गाइस जैसे ही आप किक लगाते हो तो क्या होता है, ये जो गियर है ये आउटपुट शाफ्ट वाला घूमता है और उससे जो है इनपुट शाफ्ट वाला जो फर्स्ट गियर है वो घूमेगा और ये शाफ्ट घूमती है, ठीक है। अब इस शाफ्ट पे क्या होता है, क्लच लगा हुआ होता है।
यहाँ पे क्लच लगा हुआ होता है, तो जब वो क्लच घूमता है तो ये जो क्रैंक वाला गियर है ये घूमेगा और आपकी बाइक जो है स्टार्ट होगी। तो इसमें आपने एक चीज़ नोटिस करी कि इसमें ये जो Kick system है ये क्लच के स्लिप और ग्रिप पे काम करता है। जैसे आपको पता ही है कि क्लच का जो मेन फंक्शन होता है वो स्लिप और ग्रिप का होता है। जब आप क्लच लीवर प्रेस करते हो तो क्लच जो है वो स्लिप होने लगता है और जैसे ही क्लच लीवर आप रिलीज करते हैं तो जो क्लच प्लेट्स है वो एक दूसरे से अटैच हो जाती हैं और वो ग्रिप कर लेती है एक दूसरे को। तो गाइस, जब आप क्लच लीवर को प्रेस करते हो और उसके बाद जब किक को अप्लाई करते हैं किक को, तो क्या होता है कि केवल ये शाफ्ट घूमती है, इसकी जो क्लच बास्केट है वो नहीं घूमेगी। जैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ लगा के, जैसे ये है क्लच बास्केट, मैंने इसमें फिट कर दी। अब जब आप क्लच लीवर को प्रेस करोगे तो जैसे ये हब मैंने लगा दिया इसमें, तो क्या होगा, क्लच लीवर प्रेस करने के बाद जब आप किक लगाओगे तो केवल ये चीज़ घूमेगी, ये चीज़, ये क्लच बास्केट वहीं पे ही रुकी रहेगी। लेकिन जैसे ही आप क्लच लीवर को रिलीज़ करेंगे और क्लच को रिलीज़ करके जब आप किक लगाओगे तो क्या होगा, ये प्लेट्स एक दूसरे में, जैसे इसमें ये जो क्लच हब होता है इसमें लगती है प्रेशर प्लेट, स्टील वाली प्लेट्स लगती हैं और इसमें लगती है फ्रिक्शन प्लेट। तो ये जो दोनों प्लेट्स हैं एक दूसरे को आपस में अटैच कर लेंगी और क्या होगा, ये कंप्लीट क्लच घूमने लगेगा। ये जो क्लच बास्केट है ये भी इसके साथ घूमेगी और इसके क्लच बास्केट के से जो है ये क्रैंक वाला गियर कनेक्ट होता है, तो ये भी घूमेगा और उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अब मैं बात करता हूँ जो टाइप टू वाला जो होता है Kick system, वो कैसे वर्क करता है। तो गाइस, जो टाइप टू वाला Kick system होता है उसमें क्या होता है कि ये जो अंदर की तरफ गियर है, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया, ये जो अंदर की तरफ गियर है ये अंदर पे ना होके बाहर की तरफ होता है, ठीक है। और यहाँ पे इस जगह पे जैसे, जैसे यहाँ पे ये शाफ्ट लगी हुई है, इसकी जगह पे यहाँ पे एक Idler gear लगा होता है, उसे Idler gear बोलते हैं। और वो जो है इसकी क्लच बास्केट के पीछे यहाँ पे जो गियर लगा होता है उससे कनेक्ट रहता है। तो जब आप किक घुमाओगे तो इसमें क्या होगा कि जैसे आपने क्लच अगर प्रेस कर दिया तो क्या होगा, ये इनपुट शाफ्ट रुकी रहेगी, लेकिन जो Idler gear लगा है वो Idler gear इसके क्लच बास्केट से कनेक्ट है और Idler gear जो है इसके किक से कनेक्ट है। तो क्या होगा, केवल ये क्लच बास्केट घूमेगी, ये जो शाफ्ट है ये नहीं घूमेगी, केवल ये क्लच बास्केट घूमेगी और क्लच बास्केट इसके क्रैंक से कनेक्ट है। तो क्या होगा, ये इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे में किसी भी गियर में आप बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है क्योंकि इसमें केवल क्लच बास्केट घूम रही है। तो गाइज अब मैं बताता हूँ कि जो मैंने टाइप टू वाला जो Kick system बताया जिसमें Idler gear यहाँ पे लगा होता है, तो उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। तो सबसे पहला बेनिफिट है कि आप किसी भी गियर में बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं। फिर सेकंड बेनिफिट क्या है? सेकंड बेनिफिट ये है कि ये जो हमारी जो क्लच बास्केट होती है, इसको ये जो है क्रैंक से कनेक्ट रहती है और यहाँ पे इधर Idler gear से जब कनेक्ट रहेगी तो इसमें क्या होगा, इसको सपोर्ट रहेगा क्लच बास्केट को। तो इससे क्या होगा, क्लच बास्केट जल्दी हिलेगी नहीं। इस तरीके से जो हिलती है क्लच बास्केट, मैंने आपको बताया कि, कि ये जो एक्सेल होता है, केवल एक्सेल घिस जाने की वजह से ही ये इस टाइप का ये जो हिलती है क्लच बास्केट इस तरीके से ऐसे ऐसे हिलती है, केवल इस एक्सेल की वजह से ही नहीं होता। ये जो गियर है, अगर ये गियर घिस जाता है तो उसकी वजह से भी घिस जाती है क्लच बास्केट और ये हिलने लगती है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन बढ़ जाता है गाड़ी में। तो ये जो प्राइमरी गियर वाला सिस्टम है ये काफ़ी हद तक जो है क्लच बास्केट को हिलने नहीं देगा, क्योंकि इसको सपोर्ट जो है दोनों तरफ से मिलेगा। अब थर्ड बेनिफिट क्या होता है इस सिस्टम का, जब बाइक का कंप्रेशन बहुत हाई हो जाता है, आप कभी भी नोटिस करेंगे, कभी भी नोटिस कीजिएगा आप, बाइक का अगर कंप्रेशन बहुत हाई हो जाता है और सपोज कीजिए आपकी गाड़ी में पुरानी क्लच प्लेट्स लगी हुई है, ठीक है, तो क्या होगा कि जब आप किक अप्लाई करोगे तो वो जो प्लेट्स हैं वो स्लिप कर जाएंगी, तो आपकी बाइक भी जल्दी स्टार्ट नहीं होगी, बैटरी तो डिस्चार्ज हो ही जाएगी, साथ ही साथ किक का भी आप यूज़ नहीं कर पाओगे। तो ऐसे में ये वाला जो सिस्टम होता है जिसमें केवल क्लच बास्केट को घुमाया जाता है, ये सिस्टम ज़्यादा रिलायबल रहता है। या आप किसी भी गाड़ी में देख लीजिएगा जिसमें भी ये नॉर्मल वाला Kick system होता है, इसमें सब में ये प्रॉब्लम आती है कि अगर कंप्रेशन हाई हो गया तो ये जो क्लच प्लेट्स होती हैं ये स्लिप हो जाती हैं। कई बार तो क्या होता है कि नई क्लच प्लेट्स भी स्लिप करने लगती हैं। Thanks for watching this video.